आज है 16 अगस्त और आज का मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर लेकर आया हूँ। आज का PDF नीचे डिस्क्रिप्शन से और हमारे टेलीग्राम से आप डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और लास्ट में दो क्विज करूंगा जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट में लिखना है। अब चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, 15 अगस्त को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने कितने जवानों को kirti chakra से सम्मानित किया है? कुल 2 जवानों को kirti chakra 2019 से सम्मानित किया गया है। किन्हें दिया गया है? प्रकाश जाधव को, यह राष्ट्रीय आर्मी राइफल से हैं। हर्षपाल सिंह को, ये डिप्टी कमांडेंट हैं CRPF में। इन दोनों को kirti chakra 2019 से सम्मानित किया गया है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने कितने जवानों को shaurya chakra से सम्मानित किया है? तो इस बार 14 जवानों को shaurya chakra से सम्मानित किया गया है। किन्हें दिया गया है सबका लिस्ट नीचे बना दिया हूं, आप इसे पढ़कर याद कर लीजिए। यहां से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। लेफ्टिनेंट कर्नल अजय सिंह को, सब इंस्पेक्टर इमरान हुसैन ताक को, इन्हें मरणोपरांत दिया गया है। Special police officer Ashiq Hussain Malik को, इन्हें भी मरणोपरांत दिया गया है। कांस्टेबल जाकिर हुसैन को, कांस्टेबल ज्ञानेश्वर श्रीराम को, अमित सिंह राणा को, मेजर विभूति शंकर ढांडियाल को, इन्हें मरणोपरांत दिया गया है। कैप्टन महेश कुमार भूरे को, लांस नायक संदीप सिंह को, इन्हें मरणोपरांत दिया गया है। सिपाही ब्रिजेश कुमार को, इन्हें भी मरणोपरांत दिया गया है। सिपाही हरि सिंह मरणोपरांत, राइफलमैन अजवीर सिंह चौहान, राइफलमैन शिव कुमार, इन्हें मरणोपरांत, और हेड कांस्टेबल सुभाष चंद्र को। तो इन 14 जवानों को shaurya chakra से सम्मानित किया गया है। अगला क्वेश्चन है, विंग कमांडर अभिनंदन वर्तमान को निम्न में से कौन सा पुरस्कार दिया गया है? इन्हें वीर चक्र से सम्मानित किया गया है। अभिनंदन वर्तमान को आप लोग सभी जानते होंगे ये कौन है। इन्हें वीर चक्र से सम्मानित किया है राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने। वीर चक्र जो है युद्ध के समय सैनिकों को दिया जाने वाला तीसरा सर्वोच्च पुरस्कार है। युद्ध के समय सैनिकों को दिया जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार है परमवीर चक्र, दूसरा सर्वोच्च पुरस्कार है महावीर चक्र और तीसरा सर्वोच्च पुरस्कार है वीर चक्र। अब मैं आपसे पूछता हूं, आप ये बताइए कि युद्ध के समय दिया जाने वाला, सैनिकों को दिया जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार कौन सा है? वो है अशोक चक्र। अगला क्वेश्चन है, राजेंद्र पाल उपाध्याय किस राज्य के नए Police महानिदेशक बने हैं? ये अरुणाचल प्रदेश के नए Police महानिदेशक यानी डायरेक्टर जनरल ऑफ Police बने हैं राजेंद्र पाल उपाध्याय। यहाँ पे एक पॉइंट और ध्यान में रखिएगा, हाल ही में नरेश कुमार को अरुणाचल प्रदेश का मुख्य सचिव बनाया गया है और राजेंद्र पाल उपाध्याय को अरुणाचल प्रदेश का Police महानिदेशक बनाया गया है। आंसर है अरुणाचल प्रदेश, इसके बारे में जानेंगे।
अरुणाचल प्रदेश की सीमा भारत के दो राज्यों को छूती है। ये उत्तर पूर्वी राज्य है। असम और नागालैंड से इसकी सीमा टच करती है और तीन कंट्री से सीमा लगती है, भूटान, चीन और म्यांमार। गठन हुआ था 20 फरवरी 1987 को। क्षेत्रफल की दृष्टि से 15वें नंबर पे और जनसंख्या की दृष्टि से 27वें नंबर पे है। साक्षरता दर है 65.38%, लिंगानुपात है 938, कैपिटल ईटानगर, मुख्यमंत्री हैं पेमा खांडू, गवर्नर हैं BD Mishra. Lok Sabha seat 2, Rajya Sabha seat 1, विधानसभा सीट 60, जिलों की संख्या 25 है। मुख्य न्यायाधीश अरूप कुमार गोस्वामी, ये एक्टिंग चीफ जस्टिस हैं गुवाहाटी हाई कोर्ट के। यहाँ पे एक चीज़ ध्यान में रखिएगा, गुवाहाटी हाई कोर्ट के न्यायिक क्षेत्र में अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम और नागालैंड भी आते हैं। राजकीय पशु है मिथुन, राजकीय पक्षी ग्रेट इंडियन हॉर्नबिल, राजकीय वृक्ष है होलोंग, राजकीय फूल है द्रौपदी माला। बार्डो छम यहाँ का लोक नृत्य है। नामदाफा नेशनल पार्क, पक्के टाइगर रिजर्व तथा मौलिंग नेशनल पार्क सभी अरुणाचल प्रदेश में है। यहाँ पे तीन प्रमुख दर्रे भी पाए जाते हैं, यानी पास, सबको ध्यान में रखिए, यांग याप दर्रा, बोमडिला दर्रा तथा दीफू दर्रा। अपतानी या तानी जनजाति पाई जाती है यहीं पे। यहाँ की राजभाषा अंग्रेजी है। नागालैंड, मिजोरम और मेघालय की भी राजभाषा अंग्रेजी है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में रिलायंस जियो ने क्लाउड टेक्नोलॉजी के लिए किस कंपनी के साथ समझौता किया है? तो हाल ही में रिलायंस जियो ने क्लाउड टेक्नोलॉजी के लिए माइक्रोसॉफ्ट के साथ समझौता किया है। माइक्रोसॉफ्ट का एक क्लाउड टेक्नोलॉजी है जिसका नाम है अज्योर क्लाउड। तो अज्योर क्लाउड को जियो नेटवर्क पर लाया जाएगा। ठीक है, क्लाउड जो है ये एक तरह का डिजिटल स्टोरेज है, इसके लिए समझौता किया गया है रिलायंस जियो और माइक्रोसॉफ्ट के बीच में। यहाँ पे हम इन दोनों कंपनियों के बारे में जान लेंगे। सबसे पहले जानिए रिलायंस जियो के बारे में। रिलायंस जियो की स्थापना हुई थी 2007 में, लेकिन जो हम लोग जियो सिम कार्ड यूज करते हैं ये शुरुआत की गई थी 2016 में। हेडक्वार्टर मुंबई में है। वर्तमान में चेयरमैन है मुकेश अंबानी, मैनेजिंग डायरेक्टर हैं संजय मशरूवाला। अब जानिए माइक्रोसॉफ्ट के बारे में। माइक्रोसॉफ्ट की स्थापना हुई थी 4 अप्रैल 1975 में। संस्थापक कौन है? बिल गेट्स एवं पॉल एलन। हेडक्वार्टर वाशिंगटन में है। वर्तमान में चेयरमैन है जॉन डब्ल्यू थॉम्पसन, CEO हैं सत्या नडेला और प्रेसिडेंट हैं ब्रैड स्मिथ। खादी एवं ग्रामोद्योग आयोग ने हाल ही में कहां पर लेदर मिशन लॉन्च किया है? तो हाल ही में लेदर मिशन लॉन्च किया गया है सिरोही में। राजस्थान के जिला का नाम है सिरोही, तो सिरोही में ही लेदर मिशन लॉन्च किया गया है। इसका उद्देश्य चमड़े का कार्य करने वाले कारीगरों को मशीन तथा कीट प्रदान करना है, जिससे उनकी आय बढ़ाई जा सके। यहाँ पे हम चमड़ा का बात किए हैं तो यहाँ से एक क्वेश्चन आपके लिए बनता है जो बार बार पूछा जाता है, जैसे कि केंद्रीय चमड़ा अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? चेन्नई में है।
अब हम जानेंगे खादी एवं ग्रामोद्योग आयोग के बारे में। इंग्लिश में इसे Khadi and village industries commission बोलते हैं। स्थापना 1956 में की गई थी। हेडक्वार्टर मुंबई में है। वर्तमान में चेयरमैन है विनय कुमार सक्सेना। अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय कैबिनेट ने किसे राष्ट्रीय स्वास्थ्य व परिवार कल्याण संस्थान का निदेशक नियुक्त किया है? तो राष्ट्रीय स्वास्थ्य व परिवार कल्याण संस्थान के निदेशक बने हैं हर्षद पांडुरंग ठाकुर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में इनकी नियुक्ति की गई है अगले 5 वर्षों के लिए। अब हम यहाँ पे राष्ट्रीय स्वास्थ्य व परिवार कल्याण संस्थान के बारे में जानेंगे। इंग्लिश में National Institute of Health and Family Welfare बोलेंगे। 9 मार्च 1977 में इसकी स्थापना की गई थी और यह संस्थान कहाँ पर है? दिल्ली में है। भारतीय सेना ने किस स्थान पर मिशन रीच आउट लॉन्च किया है? तो हाल ही में भारतीय सेना ने जम्मू में मिशन रीच आउट लॉन्च किया है। इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य जम्मू क्षेत्र में आवश्यक वस्तुओं और सेवाओं को उपलब्ध कराना है। जैसे कि आप लोगों को पता है कि अनुच्छेद 370 जम्मू कश्मीर से हट चुका है और वहाँ से विशेष राज्य का दर्जा भी छीन लिया गया है, जिसके वजह से अभी वहाँ पे कर्फ्यू चल रहा है। तो उस क्षेत्र में रहने वाले लोगों को आवश्यक वस्तुएं और सेवाएं प्रदान करने के लिए मिशन रीच आउट लॉन्च किया है भारतीय सेना ने। अब यहाँ पे हम भारतीय सेना के बारे में जानेंगे, यानी इंडियन आर्मी। स्थापना कब हुई थी? 1 अप्रैल 1895 में। हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। वर्तमान में भारतीय सेना प्रमुख कौन है? जनरल बिपिन रावत। उप प्रमुख कौन है? Lieutenant general Devraj Anbu. Motto क्या है भारतीय सेना का? Service before self. हाल ही में किस कंपनी ने अपना operating system Harmony OS launch किया है? तो हाल ही में हुआवे ने अपना खुद का operating system Harmony OS launch किया है। अभी तक आप लोग सुनते होंगे, एक होता है एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम और एक एप्पल इस्तेमाल करता है जिसका नाम है iOS, ठीक है। तो हुआवे ने खुद का ऑपरेटिंग सिस्टम लॉन्च किया है जिसका नाम है हार्मोनी OS। यहाँ पे OS का मतलब है operating system. Huawei Chinese company है और दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी स्मार्टफोन निर्माता कंपनी है। और दुनिया की सबसे बड़ी स्मार्टफोन निर्माता कंपनी कौन सी है? सैमसंग। अब हम यहाँ पे जानेंगे हुआवे के बारे में। हुआवे की स्थापना 1987 में की गई थी। हेडक्वार्टर शेनझेन चीन में है। वर्तमान में चेयरमैन है लियांग हुआ, CEO हैं रेन झेंग फेई।
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के पलानी पंच तीर्थम प्रसादम को GI tag प्रदान किया गया है? तो ये तमिलनाडु का प्रोडक्ट है। हाल ही में इसे GI tag प्रदान किया गया है। GI का फुल फॉर्म होता है जियोग्राफिकल इंडिकेशन। ठीक है, उसी वस्तु को प्रदान किया जाता है जो वस्तु किसी खास क्षेत्र में पैदा होता है या फिर उसका उत्पादन होता है। ठीक है, ये एक तरह का प्रसाद है जिसका निर्माण केला, घी, इलायची, गुड़ एवं शहद से किया जाता है। ठीक है, अब GI tag के बारे में कुछ खास चीज़ें बता रहा हूँ, सुन लीजिए ध्यान से। GI tag 10 वर्ष के लिए ही वैध होता है, उसके बाद इसे रिन्यू कराना होता है। किसी भी वस्तु को जब GI tag प्रदान किया जाता है तो उसके बाद से उसकी वैधता जो है वो 10 वर्षों की ही होती है। ठीक है, उसके बाद इसे फिर से रिन्यू कराना पड़ेगा। आंसर है तमिलनाडु। इसके बारे में जान लीजिए। तमिलनाडु की सीमा भारत के 3 राज्यों को छूती है, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और केरल। तमिलनाडु और श्रीलंका के बीच में यहाँ पे पाक स्ट्रेट है, यानी पाक जल डमरू मध्य है, और यहाँ पे है मन्नार की खाड़ी। तमिलनाडु का गठन हुआ था 26 जनवरी 1950 को। क्षेत्रफल की दृष्टि से 11वें नंबर पे और जनसंख्या की दृष्टि से 7वें नंबर पे है। साक्षरता दर है 80.09%, लिंगानुपात है 996। कैपिटल चेन्नई, मुख्यमंत्री हैं E.K. Palaniswami, governor हैं बनवारी लाल पुरोहित। लोकसभा सीट 39, राज्यसभा सीट 18, विधानसभा सीट 234, जिलों की संख्या 33 है। राजकीय पशु है यहाँ का काला हिरन, राजकीय पक्षी पन्ना कबूतर, राजकीय वृक्ष है पलमेरा खजूर, राजकीय फूल है लिली, राजकीय खेल है कबड्डी। विजय कमलेश ताहिल रमानी ये मद्रास हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश हैं। अब यहाँ पे एक चीज़ ध्यान में रखिएगा, मद्रास हाई कोर्ट के न्यायिक क्षेत्र में ही पुडुचेरी आता है और अंडमान निकोबार जो है इसी साइड में, जो कि बंगाल की खाड़ी में स्थित है, तो अंडमान निकोबार जो है कोलकाता हाई कोर्ट के न्यायिक क्षेत्र में आता है। शास्त्रीय नृत्य यहाँ का भारतनाट्यम तथा Karagattam. Gulf of Mannar marine national park, Indira Gandhi national park, Mudumalai national park सभी तमिलनाडु में है। ग्रैंड अनिकट डैम तथा मेट्टूर डैम कावेरी नदी पर है। भवानी सागर डैम है, ये भवानी नदी पर है। फ्रेंड्स, आप लोगों के लिए एक इन्फॉर्मेशन है। बहुत महीनों से आप में से बहुत सारे छात्रों का डिमांड आ रहा था कि सर अलग अलग टॉपिक पे वीडियो बनाइए, लेकिन मैं इस चैनल पे आप लोगों को अलग अलग टॉपिक पे वीडियो नहीं दे पा रहा था। उसके लिए मैं एक अलग चैनल बनाया हूँ जिसका नाम है एग्जाम ऑर्बिट। आप हमारे इसी चैनल के होम पेज पे जाइए, वहाँ पे आपको एग्जाम ऑर्बिट चैनल दिखाई देगा, उसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि जो भी वीडियो आएगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा।
एग्जाम ऑर्बिट चैनल पे अलग अलग टॉपिक पे करंट अफेयर कवर कराया जाएगा और इस चैनल पे ओनली gk ट्यूटर पे डेली और Monthly Current Affairs कवर कराया जाएगा। तो आप दोनों चैनल के साथ बने रहिए ताकि आपका मैक्सिमम करंट अफेयर कवर हो सके। ठीक, चलिए अब 11वां नंबर क्वेश्चन देखते हैं। 12 से 14 अक्टूबर 2019 तक कहां पर पहली बार ग्लोबल इन्वेस्टर समिट का आयोजन किया जाएगा? तो पहली बार श्रीनगर में ग्लोबल इन्वेस्टर समिट का आयोजन किया जाएगा। अनुच्छेद 370 हटा है, इसके लिए सरकार चाह रही है कि जम्मू कश्मीर क्षेत्र में देश के और विदेश के बड़ी बड़ी कंपनियां इन्वेस्ट करें, निवेश करें वहां पर। इसके लिए पहली बार श्रीनगर में अक्टूबर माह में 3 दिवसीय ग्लोबल इन्वेस्टर समिट का आयोजन किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, 2022 में यूनाइटेड किंगडम में आयोजित होने वाले राष्ट्रमंडल खेलों में किस खेल को पहली बार शामिल किया गया है? तो पहली बार T20 cricket को राष्ट्रमंडल खेल में शामिल किया गया है। ठीक है, तो 2022 में राष्ट्रमंडल यानी कॉमनवेल्थ गेम्स का आयोजन कहाँ किया जाएगा? यूनाइटेड किंगडम में। यूनाइटेड किंगडम के बर्मिंघम में इसका आयोजन किया जाएगा। ठीक है, हर 4 साल पे राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन किया जाता है। अच्छा, आप ये बताइए कि 2018 में राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन कहाँ किया गया था? ऑस्ट्रेलिया में, ऑस्ट्रेलिया के गोल्ड कोस्ट में। और उसमें भारत ने कितना पदक जीता था? कुल 66 पदक जीते थे भारत ने, जिसमें से 26 गोल्ड मेडल, 20 सिल्वर मेडल और 20 ब्रॉन्ज मेडल थे। ठीक है, अच्छा, ये 2022 में जो राष्ट्रमंडल खेल होगा ये कौन सा संस्करण होगा? ये होगा 22वां संस्करण। जो 2018 में हुआ था वो 21वां संस्करण था। अब हम यहाँ पे यूनाइटेड किंगडम के बारे में भी जान लेते हैं। इसकी कैपिटल है लंदन। प्राइम मिनिस्टर हैं बोरिस जॉनसन। संसद का नाम है पार्लियामेंट और मुद्रा का नाम है पाउंड स्टर्लिंग। तो ये था हमारा आज का करंट अफेयर। वीडियो पसंद आया है तो लाइक और शेयर जरूर करना। अब चलिए लास्ट वीडियो का आंसर बता देता हूँ। पहला क्वेश्चन था, निम्न में से किसने महात्मा गांधी की 150वीं जयंती को सामुदायिक दिवस के रूप में घोषित किया है? तो रेलवे बोर्ड ने सामुदायिक दिवस के रूप में घोषित किया है। सभी लोगों ने आंसर सही दिया था। दूसरा क्वेश्चन था, भद्रा अभयारण्य किस राज्य में स्थित है? तो भद्रा अभयारण्य जो है ये कर्नाटक में है। इसका भी आंसर लगभग सभी लोगों ने सही दिया था। अब चलिए आज का क्विज करता हूं, जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट में लिखना है। पहला क्वेश्चन है, नरेश कुमार किस राज्य के नए मुख्य सचिव बने हैं? दूसरा क्वेश्चन है, पखाल वन्य जीव अभयारण्य किस राज्य में है? दोनों क्वेश्चन का आंसर नीचे कमेंट में लिख दीजिए। और जो लोग पहली बार हमारे चैनल पे आए हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि सभी वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा।